Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 का Exam हो चुका है और आपने कोचिंग्स की आंसर की से अपना एस्टिमेटेड स्कोर जान लिया होगा कि मेरा इतना स्कोर आ सकता है। हालाँकि इसमें जो एनटीए की ऑफिशियल आंसर की आएगी उसमें एक दो क्वेश्चन का अप डाउन हो सकता है। तो आपका जो एस्टिमेटेड स्कोर आ रहा है उसके अकॉर्डिंग ये कितनी Cutoff जा सकती है, इस वीडियो में मैं आपको Cutoff बताऊँगा, category wise Cutoff बताऊँगा। जो मेरे पहले व्यूवर्स हैं उनको पता है कि मेरी Cutoff तकरीबन एक्यूरेट जाती है जो प्रीवियस ईयर में देखा गया है। कोई कोई Cutoff मैं मानता हूं कि अप डाउन होती है, लेकिन बाकी जो लोग प्रिडिक्ट करते हैं Cutoff उनसे एक्यूरेट Cutoff जाती है। और इस वीडियो में भी मैं आपको एक एक्सपेक्टेड Cutoff प्रेडिक्ट करने वाला हूं जो एक्यूरेट जा सकती है। वो Cutoff मैं आपको लेवल ऑफ क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग करूंगा, नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपेयरिंग हो रहे हैं इस साल अपेयर्ड हुए हैं उसके अकॉर्डिंग, और नंबर ऑफ सीट्स कितनी इंक्रीज होंगी, पिछली साल कितनी थी, 2023 में क्या Cutoff थी तो अभी क्या Cutoff रह सकती है, उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको ये Cutoff प्रेडिक्ट करने वाला हूं। Cutoff प्रेडिक्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जिन कैंडिडेट्स का स्कोर अच्छा गया है उनको कंग्रेचुलेशन, जिनका अच्छा नहीं हुआ है उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। नीट की Exam और लगेगी, अगली साल फिर Exam लगेगी। और अभी ये होने लगा है इन तीन चार सालों में कि बच्चों को तीन से पांच ड्रॉप तक लग ही जाते हैं। किसी को तीन ड्रॉप में सिलेक्शन होता है, किसी का चार में होता है, किसी का पांच में होता है, किसी किसी कैंडिडेट का छह ड्रॉप्स में भी सिलेक्शन होता है। इसलिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आप फिर से तैयारी करें, हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अभी बात करते हैं हम Cutoff के बारे में। तो Cutoff बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपका स्कोर अच्छा आ रहा है और आप ये जानना चाहते हैं कि मेरे को कौन सी medical college मिल सकती है, पिछली बार कौन सी medical college की कितनी Cutoff गई थी, प्राइवेट्स में क्या admission ले सकते हैं, प्राइवेट्स की fees कितनी होती है। तो इसके regarding मैंने बुक पब्लिश कर रखी है। हर साल की तरह इस बार भी मैंने बुक पब्लिश की है। आपको पता है हर साल इसके बारे में बुक लिखता हूं और स्टूडेंट को काफी फायदा होता है, इससे काफी हेल्प मिलती है। तो मैं आपको बता दूं कि पहली जो बुक है वो MCC यानी जो Counselling करवाती है 15% all india quota के लिए, AIIMS, JIPMER, Delhi university quota, IP quota, deemed university, ESIC, और इसके बाद में जो ये Counselling होती है MBBS, bds, BSc nursing के लिए, तो इनके बारे में ये पूरी बुक है 400 पेजेस की। इसमें मैंने जो कवर किया है वो काफी कुछ कवर किया है, ये आपको और कहीं नहीं मिलेगा इसमें। इसी प्रकार से स्टेट की बुक है, स्टेट की बुक के 85% सभी state quota की Counselling के बारे में बताया गया है, उनकी Cutoff के बारे में बताया गया है, उनकी Seat Matrix के बारे में बताया गया है। तो आप इन लिंक से इन बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद ऐसे ही ayush की बुक है और इसी के साथ वेटनरी की बुक है, तो इन दोनों की, इन तीनों बुक से आप हेल्प ले सकते हैं। आपकी कौन सी कॉलेज में कहाँ कितने Marks पर सिलेक्शन हो सकता है, ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जो all india quota की बुक है MCC की, उसके अंदर जो मैंने कवर किया है उसमें ऑल इंडिया 15% कवर किया है, ए, ए, AIIMS कवर किया है, JIPMER कवर किया है, ESIC कवर किया है, DU/IP Internal की कोटा कवर किया है, BHU AMU के बारे में, Deemed University के बारे में पूरी डिटेल्स है इसमें, सेंट्रल पूल कोटा के बारे में बताया है। इसमें जो टॉपिक्स कवर किए हैं इसमें category wise cutoff दी गई है, हर एक category की cutoff दी गई है, round wise first round, second round, third round wise cut off दी गई है, कॉलेज वाइज cutoff दी गई है, 4 साल की प्रीवियस ईयर की cutoff दी गई है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको इस साल कौन सी कॉलेज मिल सकती है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 के लिए कि आपको कैसे चॉइस करनी है। बॉन्ड की डिटेल दी गई है कॉलेज वाइज किस कॉलेज में कितना बॉन्ड है, fees की डिटेल है, सीट्स कितनी है, registration प्रोसेस क्या होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है हमें admission के टाइम में, और, और भी बहुत सारी इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है जो आपके लिए काफी हेल्पफुल है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। एक बार मैं इसका प्रीव्यू दिखा देता हूं। चॉइस लिस्ट इस प्रकार से दे रखी है। चॉइस लिस्ट फॉर 24, यहाँ 23 गलती से लिखा गया है, यहाँ 24 है। चॉइस लिस्ट 24 के लिए ये चॉइस लिस्ट दे रखी है, 24, चॉइस लिस्ट 24, ये स्क्रीनशॉट में 23 आ गया है इसमें। AIIMS दिल्ली में बॉन्ड कितना है, यहाँ नहीं है तो नोट एप्लीकेबल लिखा है, जिस स्टेट में बॉन्ड नहीं है, जिस कॉलेज में नोट एप्लीकेबल लिखा हुआ है। यहाँ fees दी गई है, इसमें कौन से कितनी fees है, आ, कौन से ईयर में स्टेब्लिश हुई है ये कॉलेज, ये सारी की सारी डिटेल्स इसमें टोटल दे रखी है मैंने इस बुक में। तो ये fees वगैरह के बारे में, चॉइस लिस्ट के बारे में है। नेक्स्ट में category wise cutoff है, ये पिछले साल क्या रही थी, ये 4 साल की cutoff दे रखी है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि इस बार आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। जैसे कि इस बार cutoff ज्यादा होने की संभावना है तो मैं बताऊंगा कि आपको कितने नंबर ज्यादा cutoff रह सकती है, तो वो नंबर आप इसमें जोड़ सकते हैं कि इतनी cutoff इसमें रह सकती है। कॉलेज वाइज cutoff के बारे में ये cutoff भी दी गई है। इसके बाद में जो registration प्रोसेस है उसको एक चार्ट के थ्रू समझाया गया है, हर एक राउंड के बारे में समझाया गया है, अलग से समझाया गया है उसमें। तो इस प्रकार से all india quota की बुक के अंदर काफी सारा मटेरियल मिलेगा आपको, ये Counselling में आपके लिए काफी हेल्प होगी इस बुक से। इसी प्रकार से state quota की बुक है जिसमें सभी स्टेट्स के बारे में समझाया गया है। सेम इसमें भी स्टेट की Seat Matrix के बारे में बताया गया है, कितनी कॉलेजें हैं, इसके बाद fees क्या है उनकी, Cutoff क्या है category wise, college wise, round wise cut off क्या है उसके बारे में समझाया गया है, कैसे इसका admission प्रोसेस है, कितनी fees है, first round Counselling के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, second राउंड के लिए क्या करना पड़ेगा, इसमें हर एक स्टेट की चॉइस लिस्ट दी गई है, किस प्रकार से आपको कॉलेज की चॉइस फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है, तो ये सारी state quota की बुक में फैसिलिटी दी गई है। इसी प्रकार से ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी सेम फैसिलिटी दी गई है जो मैंने इन दोनों बुक्स में बताया गया है। इसमें भी Cutoff के बारे में अच्छी तरह समझाया गया है। वेटनरी की अलग उसी में सब कुछ दे रखा है, ayush की अलग दे रखा है, दोनों की एक ही बुक है। तो इस प्रकार से ये बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी और आपको ये कहीं नहीं मिलेगी इस प्रकार की। बड़ी मेहनत से ये बुक मैंने तैयार की है, हर साल बुक तैयार करता हूं। इसको डाउनलोड करने के लिए जो आप ये वीडियो देख रहे हैं इसमें नीचे यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर आपको जो डिस्क्रिप्शन है वहां शो का ऑप्शन आएगा, शो का ऑप्शन आएगा, लैपटॉप में मोर का ऑप्शन आता है, मोबाइल में शो मोर का ऑप्शन आता है। तो उस मोर पर या शो पर क्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो इस प्रकार से आपके पास लिंक आ जाएंगे। ये all india quota की बुक का लिंक है, state quota की बुक का लिंक है, ये ayush की बुक का लिंक है। इस लिंक पर आप क्लिक करोगे तो आप बुक डाउनलोड के ऑप्शन पर चले जाएंगे। वहां मैंने इसका कुछ प्राइस सेट कर रखा है, वो प्राइस पे करने के बाद में ये आपके सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगी। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये वेबसाइट दी गई है, वेबसाइट पर जैसे ही आप जाएंगे तो ये मैंने ऑप्शन बताया था आपको, यहाँ मोर का ऑप्शन आता है, इस मोर के ऑप्शन पर क्लिक करके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ जाएंगे। वेबसाइट का बता देता हूँ, वेबसाइट पर जैसे ही आप वेबसाइट ये टाइप करोगे chopra education dot in तो इसमें इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो ये जैसे आपको ऑल इंडिया की बुक परचेज करनी है तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप उस लिंक पर चले जाएंगे। ऐसे ही स्टेट की बुक का दिया गया है इसमें वेबसाइट पर, और ayush और वेटनरी का भी इसमें सेम ऐसे ही दिया गया है, तो आप लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं ये। अब मैं आपको एक्सपेक्टेड Cutoff बता देता हूं कि क्या Cutoff रह सकती है 2024 के लिए। ये Cutoff जो 2023 की Cutoff थी उससे 10 marks 10 marks Cutoff ज्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए ये 10 मार्क्स Cutoff ज्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है। हर category में ही 10 मार्क्स ज्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है। हालांकि ये सुनकर आप शौक हो रहे होंगे, पेपर 2023 जैसा ही था लेकिन Cutoff 10 मार्क्स ज्यादा क्यों जाएगी, ये आप शौक हो रहे होंगे, लेकिन ये सच है दोस्तों। मैं आपको गुमराह नहीं करना चाहता, मैं आपको सच बात बताना चाहता हूं, क्योंकि इस बार जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं वो 24 लाख से हो चुके हैं। पिछली बार जो कैंडिडेट थे वो 20 लाख कैंडिडेट थे, और मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब से ऑनलाइन सिस्टम आया है जब से ऑनलाइन कोचिंग्स हुई हैं, तब से Cutoff इंक्रीज ही हुई है, डिक्रीज नहीं हुई है। और इस बार भी यही है कि ये Cutoff इंक्रीज होगी। क्वेश्चन पेपर सेम 23 जैसा ही था, लेकिन नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा बढ़े हैं। नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा बढ़ेंगे, Cutoff ज़्यादा जाएगी। नंबर ऑफ़ सीट्स भी बढ़ेंगी, लेकिन इस कंपैरिजन में नहीं बढ़ेंगी। जितने सारे स्टूडेंट बढ़े हैं इस कंपैरिजन में seat नहीं बढ़ेगी। हम फ़िलहाल 2.1 का रेशियो लेके चल रहे हैं। 2.1 का रेशियो हमारा अलग से हमारा कैलकुलेशन होता है कि कितनी सारी सीटें होने से, कितने सारे कैंडिडेट होने से कितनी Cutoff बढ़ेगी अगर पेपर सेम रहता है प्रीवियस ईयर जैसा। तो तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि Cutoff पिछली ईयर से 10 मार्क्स अबोव होने की पॉसिबिलिटी है। ये बात सच है, सच बात कड़वी लगती है, मेरी बात आपको अभी कड़वी लग रही होगी, लेकिन आप Result आएगा तब देखेंगे तो ये मेरी बात आपको सच साबित होगी, क्योंकि इस बार भी रैंक है वो बहुत ज़्यादा होगी स्टूडेंट की। जो पिछली बार 610 पर रैंक आ रही थी उससे बहुत ही ज़्यादा रैंक 610 पर इस बार आएगी, इसलिए ये Cutoff 10 मार्क्स ज़्यादा जाएगी 23 की बजाय, 23 की बजाय 10 मार्क्स ज़्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है। ये अगर आप माने तो, अगर आप कम भी माने तो इसमें 618 मान सकते हैं। 618 से डाउन जाने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल भी नहीं लग रही है। वैसे अगर फिर भी मानते हैं कि हर साल कुछ ना कुछ इसमें वेरिएशन होता है तो प्लस माइनस फाइव मार्क्स का हो सकता है, जो मैंने आपको ये Cutoff प्रेडिक्ट की है। जनरल और ओबीसी की 620 Cutoff जा सकती है। पिछली बार 610 थी, लेकिन इस बार नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा बढ़े हैं, स्टूडेंट की रैंक ज़्यादा आएगी। ओबीसी यूआर में कोई अंतर नहीं रहता है, इसलिए 620 रहने की पॉसिबिलिटी है। ईडब्ल्यूएस की 617 रहेगी, 10 मार्क्स मैंने इसमें बढ़ाए हैं, पिछली बार 607 रही थी। एससी कैटेगरी की 490 और एसटी कैटेगरी की 455 Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है। ये लास्ट थर्ड राउंड तक की Cutoff है। हम थर्ड राउंड तक की Cutoff को ही लेकर के चलते हैं, क्योंकि स्ट्रे और जो स्पेशल स्ट्रे होता है उसमें seat आने की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है, बहुत कम सीटें जाती हैं, Cutoff में ज्यादा अंतर नहीं आता है, थर्ड राउंड तक ही Cutoff में फर्क पड़ता है। तो ये मैंने आपको Cutoff बता दी है। सच बात दोस्तों ये है कि आपको फिर ये Cutoff ज्यादा लग रही होगी, लोग आपको कम Cutoff प्रेडिक्ट करेंगे, वो आपको अच्छा लगेगा वीडियो, लेकिन मैंने आपको सच बता दिया है कि Cutoff 10 नंबर ज्यादा ही जाएगी पिछली बार से। निराश होने की आवश्यकता नहीं है, आखिरी साल नहीं होता है किसी का, फिर से तैयारी कर सकते हैं। पाँच या छह ड्रॉप में भी मैंने स्टूडेंट को बहुत स्टूडेंट को अच्छे मार्क्स लाते हुए देखा है, तो आपको निराश ना हो। जिनके अच्छे मार्क्स आ गए वो अपने Counselling की तैयारी करें। फोर्टीन जून को Result आ जाएगा।
और री नीट के अफवाहों से बचें, ऐसा कुछ नहीं होगा, री नीट नहीं होगा, ये सिर्फ़ अफवाहें हैं क्योंकि 24 लाख स्टूडेंट का दोबारा से Exam लगवाना बड़ा मुश्किल है और इतना बड़ा ये डिफ़ॉल्ट भी नहीं है। हालाँकि ये गलती थी कि कोई क्वेश्चन पेपर बाहर नहीं आना चाहिए एग्ज़ाम हॉल से, ये गलती हुई है, लेकिन इससे कोई इफ़ेक्ट नहीं हुआ है। तो ये जानकारी थी, Cutoff के बारे में भी मैंने बता दिया है। अगर आप Counselling करवाना चाहते हैं तो हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं और ये बुक की हेल्प भी ले सकते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।